अस्सलामुअलैकुम। Use of should. आइए देखते हैं इस वीडियो में Should का प्रयोग। तुम्हें थोड़ा आराम करना चाहिए। You should take some rest. मुझे अब निकलना चाहिए। I should leave now. अब हमें निकलना चाहिए। We should leave now. अब मुझे आपसे विदा लेनी चाहिए। I should take your leave now. तुझे खुद पर शर्म आनी चाहिए। You should be ashamed of yourself. Students को टीचर्स का सम्मान करना चाहिए। Students should respect teachers. ताकतवर को कमज़ोर की मदद करनी चाहिए। The strong should help the weak. तुम्हें बीड़ी सिगरेट छोड़ देनी चाहिए। You should quit smoking. बच्चों को अपने टीचर्स का कहना मानना चाहिए। Students should obey their teachers. तुम्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। You should go to the doctor. आपको नेक काम करने चाहिए। You should do good deeds. तुम्हें अपने भविष्य के लिए पैसे बचाने चाहिए। You should save money for your future. आपको साफ़ पानी पीना चाहिए। You should drink clean water. मैं आपको क्या दिखाऊं? What should I show you? क्या मैं यहाँ इंतज़ार करूँ? Should I wait here? मैं आपका शुक्रिया कैसे अदा करूँ? How should I thank you? मैं आपके लिए क्या करूँ? What should I do for you? मैं आपकी खिदमत कैसे करूँ? How should I serve you? आपको यह काम नहीं करना चाहिए। You should not do this work. तुम्हें देर नहीं करनी चाहिए। You should not be late. आपको वहाँ नहीं जाना चाहिए। You should not go there. आपको समय पर पहुँचना चाहिए। You should reach in time. हर एक को अपना काम करना चाहिए। One should do one's duty. आपको दरवाज़ा खटखटाना चाहिए। You should knock the door. हमें बड़ों का सम्मान करना चाहिए। We should respect our elders. आपको मेरी हाँ में हाँ करनी चाहिए। You should say ditto to me. मैं आपको क्या बताऊँ? What should I tell you? आपको कड़ी मेहनत करनी चाहिए। You should work hard. Thanks for.